Saurabh Dubey, Saurabh Dubey, सिंपल सा एक सवाल मैं आपसे समझना चाहूंगी कि Bihar में हुई इस उठापटक के बाद, इस बदलाव के बाद, अब इस लड़ाई को आप किस तरह से देख रहे हैं 2024 के?
चौधरी थे, है ना, उस दौरान पर्टिकुलरली निर्णय लिए गए थे।
देखिए, 2024 में विपक्ष जो है वो कमजोर होता जा रहा है दिनों दिन, जो है उसकी लड़ाई भी कमजोर होती जा रही है। अब विपक्ष को चाहिए जिस प्रकार से उन्होंने गठबंधन बना करके पहली बैठक की थी, उसी प्रकार से इनको तत्काल एक बैठक कर लेनी चाहिए और उस बैठक में विचार करना चाहिए, विमर्श करना चाहिए कि आखिर हमारी, हमारे अंदर की कमियां क्या हैं, उनको सभी नेताओं के साथ साझा करना चाहिए। और कांग्रेस को इसका प्रतिनिधित्व अब आगे आकर के करना ही पड़ेगा, क्योंकि उनके पास सबसे मजबूत नेता थे वो nitish kumar थे, और नीतीश जी ने अब स्वयं को किनारा कर लिया। देखिए, कांग्रेस कहीं ना कहीं ये सारी चीजों के पीछे जो है जिम्मेदारी जो है वो उसका गैर जिम्मेदाराना रवैया जो है कांग्रेस का माना जा रहा है। क्यों? क्योंकि आप देखिए, समाजवादी अगर आपने गठबंधन बनाया तो जो क्षेत्रीय दल मजबूत थे, आपको चाहिए था कि वहां पर उनको और मजबूती प्रदान करे। आपने क्या किया, सपा और बसपा को आपस में लड़वा दिया उत्तर प्रदेश के अंदर, ममता बनर्जी को पश्चिम बंगाल में सीपीआई और उनका 36 का आंकड़ा, आपको सामंजस्य बैठाने की बजाय आपने उनके तालमेल में और दिक्कत पैदा कर दी। और सेम जो है वो Bihar के अंदर हो गई। अब Bihar के अंदर जो है जब राजद और जदयू डेढ़ साल से अच्छा गठबंधन उनका चल रहा था, तो आपको उसके सामंजस्य को आगे बढ़ाने की बजाय आपने कुछ उसमें बैठक नहीं की, बातचीत नहीं की। तीन दिनों से जब इन दोनों के बीच में जो है जुबानी वार चल रहा था, तब आपने उसमें कोई भी बड़े नेता कांग्रेस के नहीं आए। तो उसका नतीजा ये हुआ कि nitish kumar जी, देखिए nitish kumar जी ने लालू यादव जी या उसके आरजेडी पर कभी भी वार नहीं किया इसके पहले, तीन दिन चार दिन पहले जब रोहिणी आचार्य जी का ट्वीट आता है उसके बाद nitish kumar जी खुल करके आते हैं। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है वो इसके लिए जिम्मेदार मानी जाएगी। वो गठबंधन बनाने के पहले नीतीश जी जो संयोजक के रूप में उन्होंने सभी को इकट्ठा करने का प्रयास किया था। देखिए, एक बात तो साफ है, nitish kumar जी ईमानदार व्यक्ति हैं, ये Bihar की जनता जानती है और देश की जनता भी जानती है। और वही एक चेहरा ऐसे थे क्योंकि उनका लंबा अनुभव रहा है भाई, 18 वर्षों तक Bihar में वो लगातार एक मुख्यमंत्री के रूप में रहे।
तो क्या जनता ये नहीं समझती है कि ईमानदार छवि वाला व्यक्ति अगर बार बार गठबंधन बदले तो उसकी राजनीतिक मंशा क्या है? क्या उस पर सवाल नहीं खड़े होते?
देखिए, nitish kumar जी की जो है ना वो पर्सनल समस्या है कि अगर वो चाहते हैं Bihar के लिए, जो उनको लगता है कि हम इनके साथ जाकर के Bihar में अच्छी सत्ता दे सकते हैं, तो nitish kumar जी उसी, उसी जाल में तो फंसते रहे। और ये सारा ट्रैप बिछाया हुआ जो है वो कांग्रेस का है। ये जितनी क्षेत्रीय पार्टियां हैं ये कांग्रेस के ट्रैप में फंस रही हैं। और अंततः nitish kumar जी को सद्बुद्धि तो आ गई ना, nitish kumar जी को समझ में आ गया कि मैं जिस गठबंधन के साथ था वहां पर मैंने उनका तो कोई नुकसान नहीं किया, मैंने लालू यादव के खिलाफ कभी बयानबाजी नहीं की, लेकिन लल्लन जी के साथ मिलकर के साजिश करने वाले जो है वो कौन लोग थे वो उनको अच्छी तरह से पता चल गया। तो भाई उन्होंने अपने आप को बचाव करने के लिए किनारा कर लिया। अब जिस प्रकार से एक बड़ा मुद्दा जो है वो लोकसभा चुनाव,
आज वो ललन सिंह कहाँ हैं? उन्हीं के साथ खड़े हैं ना?
नीतीश जी के साथ है ना, नीतीश जी के साथ ही तो थे वो पहले भी।
फिर फिर साजिश किसने किसके खिलाफ की?
साजिश तो जो तेजस्वी यादव की पैरवी करने गए थे लल्लन जी कि भैया उनको मुख्यमंत्री बना दो। लालू यादव जी, देखिए एक बात समझ लीजिए, लालू यादव जी कभी नहीं चाहेंगे कि वो स्वयं प्रधानमंत्री नहीं बन पाए तो nitish kumar जी देश के प्रधानमंत्री बने। वो कमजोर करने का प्रयास nitish kumar जी को हमेशा से करते रहे और गठबंधन में जब एक मजबूत चेहरा nitish kumar जी के नाम जब सामने आया,
लेकिन नीतीश कैसे समझाएँगे सौरभ जी, नीतीश कैसे समझाएँगे जो सूत्रधार जिस गठबंधन के रहे वो ही उससे किनारा कर ले? क्या जनता के बीच कोई अच्छा मैसेज जाएगा क्या इससे?
नहीं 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 नहीं, आप देखेंगे अगर तीन बैठकों का जो नतीजा रहा है ना, दो बैठकों में पहले तो nitish kumar जी को संयोजक बनाया गया, उसके बाद से उनसे दूरी बनाने का प्रयास किया कांग्रेस ने, लगातार प्रयास किया। दूसरी बैठक में भी वही हुआ, भाई आप उनको संयोजक बना करके अपनी मोर्चे जो है खुल करके लड़ाई लड़ते, आपने अपनी यात्रा लेकर के चले गए मणिपुर, वहां पर मणिपुर चले गए और उसके बाद।
रिस्पॉन्ड कीजिए रितु, रिस्पॉन्ड कीजिए रितु, तमाम।